मैं आप याद करिए जब मैं इसमें कोई भी वकील नहीं था जब मुझे इसमें वकील किया गया था और जो मैंने रात दिन मेहनत की थी इसमें और वो चारों तरफ से केसिज डाल करके ये लोग एपी सिंग भी फस चुका है मित्रपाल भी और ये सारे लोग फस चुके है सीम गाना नाच कहीं हो रहा है अब तो खिस्यानी सी मुझ इसका देखो चैरा इसका उतरा हुआ कैसे बैठ के सिरफ इल्जाम बजी गालिया गलोच कर रही है वो एक नाच गानेकार जो खुसी थी वो तो खतम होगी ना ये कव हुआ है जब चारों तरफ से कानुनी रूप से ह हमने इसको फसाया है अब रही हेमत की बात तो आपको पता होगा कि जिस वक्त इनों ने एपी सिंग ने भी दो चार दिन पहले एक फरजी सा के एक बाइट चलाई थी कि हमने मुमिन मलिक केस डाल दिया ये डाल दिया और जो इसके सीवा बक्ती में दो चैनल है उन्होंने केस दर्ज नहीं हुआ उसके लावा कुछ नहीं है कोड उसको देखेगी समझेगी पाद में ओर करेगी अभी कोई केस दर्ज नहीं हुआ ये सब जो ना फरजी बाते चला रहा है मीडिया में आने के लिए तो जब वो कोड में इसने डाल के मीडिया पे चला दिया और जैस बेल एलीकेशन हैं सिमा हेदर में मेरी जानकार हैं औरुम्हें इसको जानता हूँ सरफ जानकार के तोर पी मेरा इस संग्न को केस लगा उस के अंदर एक है तुक यह द लगा यह कैसे application में कि सीमा हैदर को मैं मेरी जानकार है और मैं इसको जानता हूँ सिरफ जानकार के तोर पे मेरा इससे कोई रिस्ता नहीं है ना मेरी ये बीवी है ना कुछ है ये बेल application में कहा उसके साथ एक affidavit लगता है सचिन का वो affidavit लगा जिसके अंदर वो कहता है ये मेरी जानकार है उसके अंदर ये निगा के मेरी नी壹ी है इपी सिंग ने जो cases लगाया उसके अंदर एक एफिडवट लगाया है एपी सिंग को कानूनी अकल तो है नहीं दिमाग सटिया गया बुरह हो गया तो पानुनी अकल नहीं है, उसने एफिडेवट ये लगाया, कि सीमा हैदर मेरी वाइप है और मैं सचिन मीना सीमा हैदर का एज्मन हूँ, अब मेरे पास वो एफिडेवट है जो इसने बेल के समय लगाया था बेल के टाइम पे लगाया था, और यह एफिडेवट भी आ गया है जब इन दोनों एफिडेवट को कोड़ देखेगी कि एक तरफ एक एफिडेवट में तो कह रहा है जी मैं इसको मेरा ये जानकार है खाली मेरी कोई पतनी नहीं है दूसरे एफिडेवट में कह रहा है जी ये मेरी पतनी है मेरी नेफाल में साधी हो चुकी तो दोनों में से फरजी एफिडेविट कौन सा है कौन सा ठीक है खुद ही फस गया ना ही इसके कोट ही सचिन के किलाब चारिसो बीस, चारिसो सटसर जाल साजी का फरेव करने का दोका दड़ी का गलत एफिडेविट का इसके खिलाब केसदर्ज करादेगी कौट जब हम application लगाएंगे court में कि जनाब यह देखो यहाँ affidavit में क्या कह रहा है और यहाँ affidavit में क्या कह रहा है तो जब मैंने live में यह जवाब दिया तो AP Singh के तोत्य उड़गे Sachin मीना के भी तोत्य उड़गे तो उन्होंने जानने की कोशिस की यार कौन सा अभी डेविट है Sachin का तो उन्होंने पारसर से वो कागट मांगे कि हमें वो कागट देओ वो कोपी देओ अब पारसर ने वो दी नी अब जब पारसर ने दी नी इदर इनकी इनकी हालत खराब होगी इन्होंने केस तो डाल दिया लेकिन डाल के अपने गले में फंदा खुद डाल दिया इन्होंने तभी तो मैं हसना था कि मेरे बिचायवे जाल में खुद फस गे हसना था ना जी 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 वो मेरी कानुनी चालती कि ये एफिटेट दें और ये फसें केस को तो हम अपना आप देख लेगे केस को हम अपना आप देख लेगे उसकी दिकत नहीं है लेकिन अब जब उन्होंने इसके कागज नहीं दिये ये चारते के हुआ एफिटेट देखना कि उसमें सचिन ने क्या लिखा हुआ है तो वो उसको उसने कॉप्य उसने दी नहीं नहीं तो जब कॉप्य नहीं दी तो फिर एपी सिंग ने इसको स्क्रीब लिख के दी कि हेमद के खिलाब आप ये वीडियो बनाओ ये कहा नहीं है अच्छा ये गुसासल में इस बात का है कि हेमद पराचर साब ने फाइल नहीं दी और वैसे कानून हिसाब से वो दे भी नहीं सकते इनको अगर चाहिए तो वो कोर्ट में अप्लिकेशन दे कोर्ट से रसीव कर सकते हैं हेमद साब से नहीं हेमद के बगार कोर्ट से भी ले सकता ठीक है अच्छा सर लोग बार बार सवाल करते है एहमद पराचर साब क्या बेल इसकी कैंसल करा सकते हैं अब इस वक्त क्योंकि वकील उमने जाइरी तूर से बदल लिया है एहमद पराचर को इस बारे में राइट नहीं है कि कोई भी अप्लिकेशन वो उसकी तरफ से लगाए हाँ है है मत पराचर अगर चाहे तो मैं अब जल करने जा रहा हूं अगर जेवर कोर्ट से नहीं हमारी सुनी गई कोई बात नहीं तो हम सैसन कोर्ट जाएंगे अगर सैसन कोर्ट से भी हमारी बात को नहीं सुना गया तो हम हाई कोर्ट जाएंगे और अगर हाई कोर्ट से भी हमारी बात को फेवरेवल कोई ओर नहीं आता तो ह सुप्रिम कौर्ट तक भी जाएगे हेमत प्रासर अगर चाहें तो इसकी बेल कैंसल कराना तो हेमत प्रासर मुझे एक स्पोर्टिंग एफिडेट दे सकते हैं जो मैं बेल एप्लिकेशन लगाऊं के लिए लगाऊंगा के जनाब मैं इनका वकील था और इन्हों ने मुझे दोके में रखा और मुझे गलत बयानी की कि मेरा नाम सीमायान मैं फला फला की वाइप हूं और सचिन ने भी ये गलत जाएं थाएं तो लगा देता हूं तो वह केस में जो है उसकी बात को हमन की बात को भी सुना जाएगा और बेल कैंसल करने में आसानी हो जाएग मात के पास अभी बड़ा अच्छा मौका है वो इसलिए नहीं कि वो सीमनने उनको गालियां दी हैं तो तब इनके पास अच्छा सवाल करी थी एक साल से सवाल करी थी कि हमन साहब जब आप ये कहतें जी यह आश वुरत है आप कहतें जी उसे दोका दिया समाज दुश्मन वरत है तो पिर हैमन साब आपके पास ये बड़ा एक रास्ता है कि आप दोनों वकील मिलके कानूनी तौर पर समाज की एक रक्षा के लिए समाज को इस गंद से बचाने के लिए आप कानूनी तौर पर साथ दे सकते हैं और ये कोई आपके उपर कोई आपके किरदार के उपर आपकी एक वकील होने के उपर कोई उपर निउठा सकता क्योंकि आपका ये कानूनी तौर पर एक खलाकी तौर पर भी फर्ज बनता है तो सार ये बहुत बड़ी खबर हो जागी क्योंकि अगर हैमन साब ये साथ नहीं भी देते अपना हलाफ भी हम कोट में कोल करेंगे और वो भी स्पोटिंग डेकुमेंट होगा अब तो हंड़र परसंट ये मान के चलो क्योंकि मैंने सुरू में अगर मैं चाता तो सुरू में भी बेल कैंसल के लिए मैं डाल सकता था कोट में लेकिन मेरी लीगल चाल ये ठीक है मुझे ऐसे बहु उसमें ये फस गए हैं बुरी तरीके से गुगली में कानूनी गुगली में ये फस चुके तो इन्होंने एफिडेट दे दिया इन ना समझ लोगों ने ये भी कोशिस नहीं की कि कि जो पिछला रिकॉर्ड है उसमें तो देख लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है बिलकुल नह कि कहा था ये बात कि ये सीमा मेरी वाइफ नीं है बलकि मीरी एक जानने वाली है और उसने भी आखरी दम तक मुख्ले जो इंटर्वियू से उसमें ये कहती रही, कि मैं गुलाम हैदर की वाइफ हूं, यानि कि जब कोट का एक परुसियर चला तो उसमें तो मन चुकी है, कि वो गुलाम हैदर की वाइफ है, अब यह नया कार्ण है, इसमें खुद थाच चुक है, आप सही कह रहे हैं, सर वो कह र की जो आना चितर प्रेर ना कर दे इनके लिए मुश्किल खडीना हो जाए यह आएंगे चुप चाप आएंगे पतली कली से निकल जाएंगे एपी सिंग पेस होगा 101 परसंट यह मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि इनको पता है इनको पता अगर पेस नहीं होंगे तो एक्स प प्रभाव से उसकी एविडेंस लेकर के एक तरफा फैसला गुलाम नदर के हक में आएगा